Sir final account के अंदर हमने क्या देखा था? final account के अंदर बनाने के लिए आपको एक ट्रेडिंग अकाउंट, एक ट्रेडिंग के बाद profit and loss, profit and loss के बाद बैलेंस शीट, तीन चीजों में डिवाइडेड है। ट्रेडिंग अकाउंट का मेन पर्पस, मेन मकसद होता है कि वहाँ से ग्रॉस प्रॉफिट निकाल लें या नेट प्रॉफिट निकाल लें, और सॉरी ग्रॉस प्रॉफिट निकाल लें या ग्रॉस लॉस। और पी एंड एल का मेन मकसद क्या होता है, वहाँ से क्या निकालें, नेट प्रॉफिट या नेट लॉस। और इन सभी को कहाँ भेज दें, बैलेंस शीट में। और बैलेंस शीट में जाने के बाद वो दोनों टैली हो जाता है, हमारा काम खत्म हो जाता है। ट्रेडिंग अकाउंट बनाने के लिए आपको नॉलेज होना चाहिए सर किस चीज का, एक तो होना चाहिए डायरेक्ट एक्सपेंस और इनडायरेक्ट एक्सपेंस। तो डायरेक्ट एक्सपेंस कौन से होंगे, जितने भी फैक्ट्री से रिलेटेड खर्चे होंगे ना उसे डायरेक्ट एक्सपेंस बोले जाएँगे। जैसे कि कैरेज इनवर्ड हो गया, जैसे कार्टेज हो गया, फ्रेट हो गया, या मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस हो गया, या ऑक्ट्री हो गया, कस्टम ड्यूटी हो गया, वेजेस हो गया, पावर हो गया, वेजेस और सैलरी है, तो ये सारे डायरेक्ट एक्सपेंस है। किससे रिलेटेड होगा हमारा, ट्रेडिंग अकाउंट से। एक दूसरा आ जाता है ट्रेडिंग अकाउंट यानी फैक्ट्री के बाहर के खर्चे, यानी ऑफिस जिसको मैंने नाम दे दिया। तो ऑफिस में क्या हो सकता है सर, इनडायरेक्ट एक्सपेंस उसे बोलेंगे, जैसे general expense, light, electricity, salary, ये सारे कहाँ जाते हैं हमारे ऑफिस के अंदर के खर्चे आ गए हैं। तो ऑफिस वाले खर्चे कहाँ जाएँगे, पी एंड एल में, और जो कि हमारा ट्रेडिंग वाला खर्चा है वो फैक्ट्री वाला ट्रेडिंग में। एक फॉर्मेट बनाया था, एक ट्रेडिंग अकाउंट, उसके नीचे पी एंड एल, और ये ये पीडीएफ मैंने आपको शेयर भी कर दिया था। इसके बाद हम आगे कंटिन्यू चलें तो सर एक क्वेश्चन भी किया था, आपके बुक का ही क्वेश्चन है ये। सर बुक कौन सा ले रहे हैं हम, जे आर मोंगा बुक को फॉलो कर रहे हैं। हर किसी बच्चे के पास बुक होना चाहिए, पूरे दिल्ली यूनिवर्सिटी में मात्र एक ही बुक चलता है, जे आर मोंगा। चाहे कोई बच्चा किसी कॉलेज का हो दिल्ली यूनिवर्सिटी में, उससे कॉलेज में एक ही रिकमेंडेशन करते हैं वो। कुछ कॉलेज में हो सकता है मे बी के आपका डी के गोयल कर रहे हो, लेकिन इतना पॉपुलर नहीं है जितना कि जे आर मोंगा पॉपुलर है। इसके बाद सर आगे हमने क्या किया था, आगे हम आ गए थे सर एडजस्टमेंट करने के लिए, और एडजस्टमेंट करते करते हमने देखा कि सर एडजस्टमेंट बोलेंगे कैसे। तो जो ट्रायल बैलेंस के बाहर चीजें गिवन होगा उसको क्या बोलेंगे हम, एडजस्टमेंट। एडजस्टमेंट में सबसे पहले हमने क्या देखा, हमने देखा क्लोजिंग स्टॉक पे। क्लोजिंग स्टॉक या तो आपको गिवन हो सकता है ट्रायल बैलेंस के अंदर या गिवन हो सकता है एडजस्टमेंट में। तो ट्रायल बैलेंस के अंदर जो भी इंफॉर्मेशन गिवन होता है हमेशा उसकी एक ही एंट्री करते हैं, और जो एडजस्टमेंट में इंफॉर्मेशन गिवन होता है दो एंट्री करते हैं। तो ट्रायल बैलेंस के अंदर अगर क्लोजिंग स्टॉक गिवन हुआ तो सिर्फ और सिर्फ हम कहां लेके जाएँगे, बैलेंस शीट के एसेट साइड। लेकिन अगर एडजस्टमेंट में गिवन हुआ तो एक कहां चले जाएगा हमारा ट्रेडिंग अकाउंट के क्रेडिट साइड में, दूसरा बैलेंस शीट के एसेट साइड। यहां पे एक ट्विस्ट आता है कि आपका क्लोजिंग स्टॉक के दो वैल्यू दे देते हैं, एक मार्केट वैल्यू और एक बुक वैल्यू। तो आपको कौन सा वैल्यू, अगर दो वैल्यू दे दिया तो कौन सा वैल्यू कंसीडर करोगे, तो जवाब है सर इसके अंदर से आपको कंसीडर करना है which ever is लोअर। जो दोनों में से लोअर है वो वैल्यू आपको कंसीडर करना है। तो मैंने उसके हिसाब से सारी चीजें यहाँ पे लिख भी दिया है। बाकी प्रीवियस वीडियो में मैंने धीरे-धीरे बताया हुआ है, वो आप देख सकते हैं। इसके बाद एक आता है आउटस्टैंडिंग अनपेड एक्रूड, या फिर आप कह सकते हो पेबल एरियर, बहुत सारे नाम हैं इनके। अगर एडजस्टमेंट के अंदर हुआ तो दो एंट्री, एक्सपेंस के अंदर ऐड और बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में। अगर आपका होता है कहां पे सर, एंट्री होता है आपका ट्रेडिंग अकाउंट में, तो कहां जाएगा? ट्रेडिंग अकाउंट के केस में सिर्फ और सिर्फ जाएगा बैलेंस शीट के लाइबिलिटी साइड में, बैलेंस शीट के लाइबिलिटी साइड में। इसके बाद आगे देखा जाए तो आगे क्या है हमारा सर, अगला पॉइंट है हमारा prepaid expense, unexpired expense related to next year. Prepaid expense की बात करें तो यहां भी ट्रायल बैलेंस के अंदर होगा तो सिर्फ जाएगा बैलेंस शीट के एसेट्स में, अगर एडजस्टमेंट में हुआ तो एक्सपेंस में से माइनस और बैलेंस शीट में एसेट साइड पहुंच जाएगा। अगला देखा था सर हमने क्या, डेप्रीशिएशन। डेप्रीशिएशन अगर एडजस्टमेंट में है तो एसेट्स में से माइनस, प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में, लेकिन अगर डेप्रीशिएशन आपका है ट्रायल बैलेंस में तो सिर्फ पी एंड एल के डेबिट साइड में जाएगा। साथ के साथ प्रोविजन फॉर डेप्रीशिएशन, इसके दिखाने के दो तरीके थे। अगर आपका ट्रेडिंग, अ, ट्रायल बैलेंस में है तो ये चला जाएगा, या तो लाइबिलिटी में दिखा दो या फिर एसेट्स में से क्या करो, माइनस कर दो। लेकिन अगर एडजस्टमेंट में हुआ तो आपको एक पी एंड एल के डेबिट में तो दिखाना ही पड़ेगा, साथ के साथ आपकी मर्जी है कि आप एसेट्स में से माइनस कर दीजिए या फिर आप उसे प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स जो पुराना पड़ा हुआ है उसके अंदर एड ऑन करके लाइबिलिटी में दिखा दीजिए। इसके बाद हमने देखा था बेड डेट्स। अगर ट्रायल बैलेंस के अंदर बेड डेट्स गिवन है सर तो पी एंड एल के डेबिट में जाएगा, अगर एडजस्टमेंट में बेड डेट्स गिवन है तो दो जगह जाएगा, कहां पी एंड एल के डेबिट में चला जाएगा और दूसरा चला जाएगा बैलेंस शीट, आ, बैलेंस शीट में डेटर में से माइनस। अगर आ जाता है provision for doubtful debts trial balance में है तो इसे हम दिखाएंगे प्रॉफिट एंड लॉस के क्रेडिट साइड। हाँ, आंसर में कई बार आपको अलग जगह देखने को मिल सकता है, लेकिन आपको दिखाना है प्रॉफिट एंड लॉस के क्रेडिट साइड। लेकिन अगर एडजस्टमेंट में गिवन हुआ तो दो जगह दिखाना है सर, कहां, पी एंड एल के डेबिट साइड में और दूसरा सर एक जाएगा हमारा पी एंड एल के डेबिट साइड में, दूसरा उस डेटर में से क्या करेंगे, माइनस कर देंगे। इसके बाद आपका आगे दोनों अगर साथ में आ जाए, दोनों क्या तीनों साथ में आ जाए, एक प्रोविजन फॉर डिस्काउंट भी है, तो क्या ट्रीटमेंट होना है सर? ट्रायल बैलेंस वाले को तो बेड डेट्स को तो हम दिखाएंगे सर डेबिट में पी एंड एल के, प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स दिखाएंगे क्रेडिट में और प्रोविजन फॉर डिस्काउंट दिखाएंगे क्रेडिट में। लेकिन जब एडजस्टमेंट में होगा तो सबसे पहले हमें माइनस करना है बेड डेट्स, फिर माइनस करना है प्रोविजन, फिर माइनस करना है डिस्काउंट, और ये तीनों खर्चे पी एंड एल के कहां चले जाएंगे सर, डेबिट के अंदर आ जाएंगे। इसके बाद हमने देखा था सर क्या, एक क्वेश्चन हमने देखा और इसके बेसिस पे ट्रायल बैलेंस का जो कि इस, जो एडजस्टमेंट किया उसके ऊपर हमने एक क्वेश्चन कर लिया था। एक एडजस्टेड परचेज, एडजस्टेड परचेज में मैंने कहा था आउटस्टैंडिंग आपका opening stock plus purchase minus closing. Purchase return somehow कई बार माइनस होता है और कई बार नहीं होता एडजस्टेड परचेज के केस में। आगे था गुड्स यूज। गुड्स यूज कहां कहां हो सकता है, प्रोपराइटर अपने लिए यूज कर सकता है, चैरिटी में हो सकता है, फ्री सैंपल में हो सकता है या लॉस बाय फायर हो सकता है। अगर पर्स-, अपने पर्सनल यूज करता है तो दैट इज अ ड्रॉइंग। अगर ट्रायल बैलेंस में है तब तो कैपिटल से माइनस, अगर एडजस्टमेंट में है तो कैपिटल से माइनस, साथ के साथ परचेज से माइनस, क्योंकि जब कभी भी गुड्स यूज करोगे तो हमेशा कहां से माइनस हो जाएगा सर, परचेज से माइनस हो जाएगा। फ्री सैंपल में भी अगर एडजस्टमेंट में दे रखा है तो मैंने बताया दो जगह, less from purchase P and L के डेबिट में, और अगर ट्रायल में है तो सिर्फ पी एंड एल के डेबिट में। चैरिटी का बिल्कुल सेम एडजस्टमेंट आपका होना था। लॉस बाय फायर अभी हमने करा नहीं है, इसको हम अलग से करेंगे। इसके बाद देखा था हमने एक क्वेश्चन जो कि हमने कर लिया था, आपके बुक का ही क्वेश्चन नंबर सेवन है। ऑनर्स में कोई और क्वेश्चन हो सकता है, प्रोग्राम में कोई और, आप क्वेश्चन के डिजिट देख के उसको मिला सकते हैं। इसके बाद हमने और एडजस्टमेंट आगे लेके गए थे, प्रीपेड लाइफ इंश्योरेंस और इंक्लूडिंग द जनरल इंश्योरेंस। तो लाइफ इंश्योरेंस, कभी कभी इंश्योरेंस के अंदर एक लाइफ इंश्योरेंस का पार्ट जुड़ा हुआ होता है, तो वो लाइफ इंश्योरेंस का पार्ट वहां से हटा के कहां ले जाते हैं, कैपिटल में माइनस कर देते हैं। और नॉर्मल इंश्योरेंस कहां चले जाएगा, प्रीपेड में। लेकिन नॉर्मल इंश्योरेंस को चेक करते हैं, क्या पता वो बारह महीने से ज्यादा का है, तो सिर्फ बारह महीने का चला जाएगा पी एंड एल के अंदर, बाकी का हिस्सा आपका चला जाएगा कहां पे सर, बाकी का हिस्सा चले जाएगा बैलेंस शीट के एसेट्स में एज अ प्रीपेड। इसके बाद हमने देखा था ओमिटेड परचेज। ओमिटेड परचेज के अंदर आपका या तो गुड्स भूल सकते हो लिखने के लिए या फिर एसेट्स भूल सकते हो। अगर आप गुड्स लिखने के लिए भूल गए तो उस सिचुएशन में क्या होगा, एक तो परचेज में एड ऑन हो जाएगा और एक क्रेडिटर बन जाएगा। आप एसेट्स लिखना भूल गए तो उस सिचुएशन में एसेट्स बढ़ जाएगा और दूसरा कहां चले जाएगा हमारा बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में एज अ क्रेडिटर। लेकिन मुद्दे की बात है, अगर आप एसेट्स लिखना भूलते हैं तो डेप्रीशिएशन का सवाल आता है। तो डेप्रीशिएशन आपकी इच्छा है, अगर डेट दे रखा है तो अकॉर्डिंग टू डेट लगाइए, डेट नहीं दे रखा तो आप पूरे साल का लगाइए या छोड़ दीजिए, वो आपके ऊपर पूरा डिपेंड करता है। इसके बाद सर आगे देखा जाए तो interest on capital, interest on capital बात करें तो अगर ट्रायल बैलेंस में है तो पी एंड एल के डेबिट में जाएगा और एडजस्टमेंट में है तो दो जगह चला जाएगा, एक पी एंड एल के डेबिट में और एक कैपिटल के अंदर क्या होगा, ऐड हो जाएगा सर ये। इसके बाद देखा था interest on drawing, interest on drawing, interest on drawing इसी के नीचे था हमारा, जो कि सेम पी एंड एल के क्रेडिट साइड, एडजस्टमेंट में तो पी एंड एल के क्रेडिट साइड और ड्राइंग में ऐड या लेस फ्रॉम कैपिटल कह दो। इसके बाद था सर हमारा interest on loan, interest on loan hidden adjustment का बेसिकली पार्ट होता है। इंटरेस्ट ऑन लोन अगर आपको एडजस्टमेंट में दे रखा है तो पी एंड एल के डेबिट में और बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में, लेकिन अगर आपका ट्रायल बैलेंस में है तो सिर्फ पी एंड एल के डेबिट में। यहां मुद्दे की बात है, कई बार आपको इनसाइड डेट दे देता है ट्रायल बैलेंस के, तो डेट के अकॉर्डिंग कैलकुलेट करके आप पता करोगे कितना पार्ट हमारा आउटस्टैंडिंग है। सेम इंटरेस्ट होता है आपका इन्वेस्टमेंट पे, तो बिल्कुल सेम हमने ये वाला टॉपिक भी कंप्लीट कर लिया था। इसके बाद हमने देखा था आउटस्टैंडिंग रेंट एक्सपेंस, आउटस्टैंडिंग का पहले भी डिस्कशन किया था, उसका अगला पार्ट था। ट्रायल बैलेंस के अंदर ही आपको रेंट, वेजेस, सैलरी किसी के अंदर आपको ब्रैकेट में डाल देगा ग्यारह महीने, नौ महीने, आठ महीने। जैसे कि मैंने एक एग्जांपल के अंदर यहाँ पे ग्यारह महीने डाल के दिखाया हुआ है। तो सर जब ट्रायल बैलेंस के अंदर ही बेसिकली ये डाल दिया जाता है ग्यारह महीने, तो ये ग्यारह महीने का है, जबकि हमें कितने महीने का दिखाना होता है सर, बारह महीने का। तो जितना पार्ट आउटस्टैंडिंग निकलता है वो निकाल के हम आगे कंटिन्यू कर लेंगे। यहां तक हमने पूरा का पूरा पार्ट जितना अभी तक किया है पांच से छह क्लासेस में, वो हमने कवर किया। आज हम इसके आगे देखेंगे और प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट का एक थोड़ा सा कॉन्सेप्ट करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले मेरा करने का सिंपल सा तरीका है सर, हम कभी भी ना हम चीजों को अलग अलग करके नहीं लिखेंगे, जो चीजें मिलता जाएगा लिखते जाएंगे। सबसे पहले देता है सर कैश इन हैंड है सर फोर्टीन हंड्रेड रुपीज, तो मैं ये एसेट साइड है, आप देखते जाइए कैश इन हैंड आपका फोर्टीन हंड्रेड रुपीज। इसके बाद कैश एट बैंक छब्बीस सौ रुपए है, तो आप सिंपली बैंक लिख लीजिए छब्बीस सौ रुपए। इसके बाद सन्ड्री डेटर है एटी सिक्स हंड्रेड, हमेशा याद रखिएगा डेटर पे एडजस्टमेंट होता है और नहीं होता तो एक बार चेक कर लीजिएगा। सर बिल्कुल है, और ये दे रखा है एटी सिक्स थाउजेंड, तो मैं अंदर की साइड लिख रहा हूँ एटी सिक्स थाउजेंड। इसके बाद स्टॉक के आगे डेट दे रखा है, तो सर ये ओपनिंग स्टॉक है, तो यहाँ आ जाएगा to opening stock. Opening stock sir opening stock है कितने का यहाँ पे गिवन सिक्सटी टू थाउजेंड रुपीज का ओपनिंग स्टॉक है। ये ट्रेडिंग और प्रॉफिट एंड लॉस है, फॉर्मेट वही फॉलो करना है जो किताब के अंदर है, ऊपर लिखना है फॉर द ईयर एंडिंग। अगर ये सारे फॉर्मेटिंग नहीं करोगे मार्क्स नहीं मिलने वाला आपको। इसके बाद सर गिवन आपका फर्नीचर एंड फिक्सर एसेट्स है, तो यहां लिख देता हूं मैं फर्नीचर। सर फर्नीचर कितने का, इक्कीस हजार चार सौ का। इसके बाद सर क्या है, ऑफिस इक्विपमेंट है, मैं यहां लिख देता हूं office equipment. Sir office equipment कितने का है सर, सोलह हजार रुपए का, एडजस्टमेंट बाद में देखेंगे। इसके बाद क्या गिवन है सर, बिल्डिंग, मैं यहां लिख देता हूं बिल्डिंग। सर बिल्डिंग कितने का है यहाँ पे, एडजस्टमेंट देखा जाए तो बिल्डिंग पे भी है, फर्नीचर पे भी, ऑफिस इक्विपमेंट, मोटर कार पे भी है। तो बिल्डिंग कितने का है, सिक्सटी के का। इसके बाद बिल्डिंग के बाद मोटर कार ट्वेंटी का है, मोटर कार कितने का है सर, ट्वेंटी, जिस पे एडजस्टमेंट होगा अंदर लिखेंगे। क्रेडिटर कितने का है, फोर्टी थ्री का, तो मैंने इधर लिख दिया क्रेडिटर कितने का, फोर्टी थ्री थाउजेंड। के वर्ड का इस्तेमाल कर रहा हूं ताकि आपको विजुअल हो सके। अब लोन, लोन में हमेशा ध्यान रखिएगा, लोन का मतलब कभी भी लाइबिलिटी हमेशा नहीं होता है। आपको अगर क्रेडिट साइड में गिवन है तो लाइबिलिटी है, और अगर डेबिट साइड में गिवन है तो क्या मानोगे, वो लोन क्या है हमारे लिए, एसेट्स है। वो क्या होगा हमारा, एसेट्स। तो यहाँ पे लोन देखो आपका कहाँ दिख रहा है, क्रेडिट साइड में, तो लाइबिलिटी है ये लोन, तो इसलिए हम इसे लोन को इस साइड पुट करेंगे। कितने रुपए सर, तीस हजार। इसके बाद रिजर्व फॉर डाउटफुल डेट्स, मैंने बताया था ट्रायल बैलेंस में हो तो पी एंड एल के क्रेडिट में लिख देना है, तो by reserve for doubtful debts. Sir कितने रुपए का है अमाउंट, अमाउंट है सर तीन हजार का। इसके बाद सर आगे है purchase one lakh forty thousand rupees, तो परचेज इनसाइड लिखना है वन लाख फोर्टी थाउजेंड, माइनस कर देंगे सर परचेज रिटर्न, देखेंगे कब आता है। परचेज रिटर्न आगे ही आ गया छब्बीस सौ रुपए, ये भी यहीं डायरेक्ट माइनस हो गया। आगे देखेंगे सर सेल्स दे रखा है टू थर्टी और सेल्स रिटर्न भी है, तो बाय साइड में आ जाएगा सेल्स और दैट इज टू थर्टी और माइनस कर देंगे सर सेल्स रिटर्न कितने का है सर, फोर्टी टू हंड्रेड।
इसके बाद ये भी हमने कर लिया। फिर सैलरी ग्यारह हजार रुपये प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में लिखेंगे, तो मैं मान लेता हूं मेरा यहाँ ट्रेडिंग खत्म हो जाएगा दस से बारह लाइन में, यहाँ पे लिखेंगे सैलरी। और सैलरी सर कितने का है, ग्यारह हजार। एक बात देखना होगा क्या एडजस्टमेंट किस पे है, जरूर पढ़ लीजिएगा। बिल्डिंग पे, फर्नीचर पे, प्लांट इक्विपमेंट पे, हमारा मोटर कार पे, क्लोजिंग स्टॉक पे है, रिजर्व बेड डेटर पे है, इंश्योरेंस प्रीमियम पे है, और लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम है, और इसके आगे सैलरी वगैरह पे नहीं है। रेंट फॉर गोडाउन, गोडाउन कहाँ होता है सर, फैक्ट्री में होता है, तो इसलिए रेंट यहाँ पे आएगा। गोडाउन बेसिकली फैक्ट्री में होता है, तो रेंट फॉर गोडाउन पचपन सौ रुपए ट्रेडिंग में आ गया। रेंट फॉर गोडाउन के बाद आपका गिवन है इंटरेस्ट ऑन लोन सत्ताईस सौ रुपए, तो पी एंड एल में आएगा इंटरेस्ट ऑन लोन सत्ताईस सौ रुपए। इसके बाद सर दे रखा है रेंट एंड टैक्सेस इक्कीस सौ रुपए, यहीं पे आएगा रेंट हमारा इक्कीस सौ रुपए। इसके बाद गिवन है डिस्काउंट अलाउड चौबीस सौ रुपए, यहीं आएगा डिस्काउंट, डिस्काउंट आ गया सर चौबीस सौ रुपए। डिस्काउंट के बाद है आपका डिस्काउंट रिसीव है तो क्रेडिट में आ जाएगा डिस्काउंट रिसीव, कितने रुपए है सर डिस्काउंट रिसीव, सोलह सौ रुपए। हालांकि आप पहले कर चुके हो इन क्वेश्चन को, मैंने दिया था। फ्रेट ऑन परचेज बारह सौ रुपए है, ट्रेडिंग का पार्ट है फ्रेट, कितने रुपए सर, बारह सौ रुपए। कैरिज आउटवर्ड है तो पी एंड एल का पार्ट होगा, तो कैरिज आउटवर्ड कितने रुपए कैरिज आउटवर्ड, दो हजार। कैरिज आउटवर्ड के बाद ड्राइंग है, ड्राइंग सीधा माइनस हो जाता है कैपिटल, पहले हम कैपिटल मेंशन कर देते हैं और माइनस कर देंगे यहाँ ड्राइंग, और drawing amount is twelve thousand. Drawing के बाद प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी अठारह सौ, प्रिंटिंग अठारह सौ, प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी के बाद इलेक्ट्रिक चार्ज, इलेक्ट्रिक चार्ज बाईस सौ है, तो इलेक्ट्रिक चार्ज चार्ज कितने रुपए, बाईस सौ। इसके बाद देखा जाए इलेक्ट्रिक चार्ज के बाद बाईस सौ के बाद इंश्योरेंस पचपन सौ रुपए है। सर इसके ऊपर एडजस्टमेंट है थोड़ा सा, मैं अलग से लिख देता हूं इंश्योरेंस कितने रुपए इंश्योरेंस, पचपन सौ रुपए। इसके बाद जनरल ऑफिस एक्सपेंस तीन हजार रुपए, यहां बीच में डाल देते हैं सर, जगह है नहीं। कितने रुपए, तीन हजार रुपए। इसके बाद आगे कहता है बैड डेट्स दो हजार, यहीं डाल देते हैं कहीं, बैड डेट्स दो हजार। इसके बाद गिवन है बैंक चार्जेस सोलह सौ रुपए, कहीं ना कहीं एडजस्ट तो करना है ना। बैंक चार्जेस मैं यहाँ एडजस्ट करता जा रहा हूं इसको कैसे ना कैसे करके। चार्ज कितने रुपए? सोलह सौ। अगला आ गया मोटर कार एक्सपेंस छत्तीस सौ रुपए, यहां लिख देते हैं मोटर कार। आप इसको मैं बोलता जा रहा हूं तो आप वर्डिंग से भी आप ध्यान रखिएगा। कैपिटल दे रखा है 162, 162। सर ये मैंने पूरा का पूरा पार्ट कंप्लीट कर लिया, इसमें ट्रांसफर में किसी को डाउट? ये तो क्लियर है कि कौन सा आइटम कहाँ लेके जाना है। अब एडजस्टमेंट पढ़ लेते हैं। प्रिपेयर ट्रेडिंग अकाउंट सर वही तो बना रहे हैं हम, ठीक है। डेप्रीशिएशन लगाना है पाँच परसेंट बिल्डिंग पे, तो बिल्डिंग ये रहा, इसके ऊपर डेप्रीशिएशन लगा देते हैं। तो डेप्रीशिएशन, डेप्रीशिएशन यहाँ लगाते हैं डेप्रीशिएशन, तो डेप्रीशिएशन माइनस में डेप सर पाँच परसेंट दैट इज थ्री थाउजेंड। और डबल एंट्री डेप्रीशिएशन का कहाँ जाएगा पता है? पी एंड एल के डेबिट में। मैं बाद में लिख लूंगा, मैं अलग से लिख लेता हूँ, इकट्ठा लिख दूंगा मैं, ठीक है। मैं डेप्रीशिएशन यहाँ लिख रहा हूँ, रफ वर्क कर रहा हूँ, तीन हजार। फर्नीचर पे आपका कितने परसेंट है? टेन परसेंट। माइनस करेंगे डेप फर्नीचर पे तो इक्कीस सौ चालीस, तो फर्नीचर पे आएगा इक्कीस सौ चालीस। मैं इकट्ठा दिखा दूंगा, जगह नहीं है। इक्विपमेंट पे पंद्रह सौ है तो पंद्रह सौ कितना आएगा इक्विपमेंट पे, माइनस कर देंगे डेप्रीशिएशन। लेकिन एक एडजस्टमेंट नीचे है इसलिए मैं बाद में करूंगा। मोटर कार पे बीस परसेंट है तो डेप्रीशिएशन मोटर कार पे बीस परसेंट दैट इज फोर थाउजेंड, तो डेप्रीशिएशन आ गया सर चार हजार। मुद्दे की बात है, हालांकि एक क्लास के अंदर ये कर चुके हैं हम, फिर भी मैं बता देता हूं। कहता है इंश्योरेंस प्रीमियम चार हजार टुवर्ड द प्रोपराइटर की लाइफ से रिलेटेड। तो सर यहां से सबसे पहले तो एल आई सी घटा दो। एल आई सी कितने का था सर? चार हजार, प्रोपराइटर का था, जिसे बोलेंगे ड्राइंग, तो माइनस में एल आई सी चार हजार। यहां तक समझ में आई? अब जो बचा हमारे पास ये बचा सर पंद्रह सौ रुपए। चलो थोड़ा ऊपर जगह ले जाते हैं इसको, क्योंकि हमारा नीचे का काम है मेनली। चलिए तो पंद्रह सौ, और पंद्रह सौ में भी क्या कहानी कह रहा है सर ये? ये देखिए कहता है कि पंद्रह सौ रुपए में भी एक से बीस से लेके इकतीस छह तक है, यानी कहता है एक चार दो हजार बीस से लेके बाकी का इंश्योरेंस तीस छह दो हजार इक्कीस तक का है, यानी सर टोटल देखा जाए तो पंद्रह महीने का है, जबकि हमें तो यहाँ बारह महीने का दिखाना था। तो सर तीन महीने का एक्स्ट्रा है, तो पंद्रह सौ रुपये जो है आपके डिवाइडेड बाई पंद्रह इंटू में तीन, दैट इज थ्री हंड्रेड रुपीज एक्स्ट्रा है। तो क्या करेंगे, यहां से माइनस कर देंगे किस नाम से, प्रीपेड के नाम से तीन सौ रुपये। अब आ गया एक्चुअल फिगर बारह सौ और बैलेंस शीट के एसेट्स में आ जाएगा प्रीपेड कितने रुपए का? 300। समझ में आ रहा है यहाँ तक? ये हम पहले भी कर चुके हैं एक बार डिटेल में, ठीक है ना, तो इस पे ज्यादा फोकस नहीं करते। अगला एडजस्टमेंट जिसके लिए पूरा क्वेश्चन हम कर रहे हैं, कहता है 31 मार्च 2021 में it was deducted the management revalued the office equipment of 20,000 before charging current depreciation. कहा मैनेजमेंट ने एक फैसला लिया कि हम इक्विपमेंट की जो वैल्यू है ना अब 20,000 करने जा रहे हैं। तो अब आपको चेक करना होगा सर इक्विपमेंट की वैल्यू जो 20,000 हो रही है वो चेक करते हैं। तो सबसे पहले इक्विपमेंट था कितने का? 16 का। क्वेश्चन क्या कहता है भैया इसे 16 मत मानो, इसके वैल्यू को बढ़ा दो, इसके वैल्यू को कितना कर दो आप? 20,000 करने को कह रहा है। तो जब एसेट्स का इंक्रीमेंट लगेगा तो एक इधर रिवैल्यूएशन भी क्रिएट हो जाएगा सर, यहाँ पे एक रिवैल्यूएशन क्रिएट होगा। रिवैल्यूएशन कितने रुपए से बढ़ गए सर? 4,000 रुपए से बढ़ गया। समझ में आ रही है बात आपको? 4,000 रुपए से बढ़ गया। तो डेप्रीशिएशन अब लगाया जाएगा इसके ऊपर। तो इसके ऊपर डेप्रीशिएशन जब लगाएँगे कितने परसेंट लगाना है सर? 15%। तो ये कितना आएगा सर? 3,000। सर यहाँ पे भी आपको डेप्रीशिएशन का इंपैक्ट दिखाना होगा पंद्रह सौ रुपये, चार हजार जो बढ़ गया उसके ऊपर कितने परसेंट सर? 15%, दैट इज 600। तो यहाँ पे जो इंक्रीमेंट आएगा वो 3600 आएगा और यहाँ पे कितना आ जाएगा सर? 17,000। अब मुद्दे की बात है सर डेप्रीशिएशन कितना दिखाएँ यहाँ पे इसका, तो मैं डेप्रीशिएशन दिखा रहा हूँ बेसिकली इसका प्लांट किसका, इक्विपमेंट का। तो इक्विपमेंट पे वैसे तो लगा था कितना 3000, लेकिन 600 इधर डिडक्ट भी तो हो गया, तो अल्टीमेटली जो जाएगा यहाँ जाएगा सर 2400। इस बात को ध्यान रखिएगा, 3000 माइनस में 600 तो कितने आएँगे आपके 2400। तभी दोनों साइड आपका इक्विवेलेंट हो पाएगा। आप एक बार पूरा देखिए, सिर्फ लास्ट वाले, बाकी एडजस्टमेंट अगर नहीं भी आते तो आपको समझ में आ जाएगा। नए एडजस्टमेंट जो मैंने किया उसको देखिए कैसे करना है। तो सबसे पहले जितना पार्ट बढ़ गया हमने किधर दिखा दिया sir? Liability side. Liability side दिखाने के बाद हम डेप्रीसिएशन लगाने गए तो दोनों साइड डेप्रीसिएशन लगा दिया दोनों अमाउंट पे। अब जब पी एंड एल में डेप्रीसिएशन लेके गए तो एसेट्स वाला भी ले जाएँगे और लाइबिलिटी वाला भी ले जाएँगे। तो लाइबिलिटी एसेट्स दोनों आपस में डेबिट क्रेडिट माइनस होके नेट अमाउंट यहाँ पे कितना आ गया हमारा सर? 2400 रुपए। इन केस ऑफ हमारा एसेट्स का रिवैल्यूएशन अप साइड जाता है। तो फटाफट से देखिए हमने जो एडजस्टमेंट सीखा है क्या, इसमें ये लिखा है सारी बातें। मैंने मैंने कहा था इंक्रीज होता है तो उस केस में आपका डेप्रीसिएशन 10% लगेगा। तो ये देखिए दोनों साइड ले गए। अब पी एंड एल के डेबिट साइड में कितना आएगा, इस बात को आगे कंटिन्यू करते हैं। सर पी एंड एल के डेबिट साइड में जो डेप्रीसिएशन आएगा आप बताइए देख के कितना आना चाहिए पी एंड एल के डेबिट में? हम्म, कितने? 100 रुपए आएगा पी एंड एल के डेबिट में, क्योंकि 200 रुपए तो था ही और 100 रुपए वो माइनस हो जाएगा जो लाइबिलिटी, तो इसका मतलब ये कितना आ जाएगा पी एंड एल के 100 रुपए। अब ये आपको समझ में आ गया होगा क्या कहानी है यहाँ पे, ठीक है ना, कैसे ट्रीटमेंट करना है। तो सर ये क्वेश्चन हमने जो किया यहाँ तक का ट्रीटमेंट हमने खत्म कर दिया है। सारे डेप्रीसिएशन को ऐड कर देते हैं इनको, 3 और 4 7 2 नौ हजार एक सौ चालीस रुपए। तो मैं और बाकी के डेप्रीसिएशन लिख देता हूँ नौ हजार एक सौ चालीस रुपए, ठीक है। मैं कोशिश करता हूँ आपको एक जगह ही दिखा दूँ ये सारा, बस थोड़ा साइज और रिड्यूस हो जाएगा, कोई बात नहीं।
अब फटाफट से एक काम रह गया टोटलिंग का, तो टोटलिंग कर देते हैं सर। दो तीस, एक तो रह गया क्लोजिंग स्टॉक। क्लोजिंग स्टॉक कितने का? चौवालीस हजार का। तो बाय क्लोजिंग स्टॉक फोर्टी फोर के, और ये कहाँ आ जाएगा? क्लोजिंग स्टॉक आ जाएगा फोर्टी फोर के। देखो स्पेस थोड़ा सा कम रहेगा इस चैप्टर में, क्योंकि मैं दूसरे पेज पे जाना नहीं चाहता। जाने नहीं जाने का मेन रीज़न ये है कि एक ही जगह दिख जाए आपको। हाँ जी, अरे हाँ, रिजर्व फॉर बैड डेट्स भी रह गया। कितने परसेंट? पाँच परसेंट। तो डेटर पे माइनस रिजर्व पाँच परसेंट, एटी सिक्स हंड्रेड पे पाँच परसेंट, तिरतालीस सौ। और ये आ जाएगा provision for doubtful debts. Liability side में छत्तीस ठीक तो है, चार हजार में से छह सौ माइनस होगा, चौंतीस आएगा ना, ये आएगा चौंतीस सौ, ये आएगा चौंतीस सौ। चलिए ठीक है, दो तीस माइनस सर बयालीस सौ, ये आ गया two double two five eight double zero plus चौवालीस हजार, two six nine eight double zero, यानी two six nine eight double zero minus कर लेते हैं। एक चालीस में से छब्बीस सौ माइनस करोगे तो क्या आएगा? एक सैंतीस चार सौ माइनस बासठ हजार माइनस एक सैंतीस चार सौ माइनस पचपन सौ, प्रॉफिट आ गया तिरसठ साठ सौ। चेक करिए gross profit sir, GP check करिए किताब में, उनसठ तिरसठ साठ सौ, ठीक है ठीक है ठीक है, कोई बात नहीं, हमारा ठीक है, हम यहीं पे लेके चलेंगे। तिरसठ सात सौ। सर रेंट गोडाउन में ले लिया आपने, तो बोला यहाँ लेंगे, आप इसके लिए नोट देना पड़ेगा देखिए, क्योंकि रेंट ज़्यादा से ज़्यादा इसने ऑफिस में भी हो सकता है, लेकिन मैं गोडाउन कंसीडर करूंगा तो हमारा सवाल भी ठीक माना जाएगा। ये आ गया अड़सठ तीन सौ, लेकिन सर प्रॉफिट नेट सेम आना चाहिए। अड़सठ तीन सौ में से माइनस कर देते हैं एक करके, छत्तीस सौ, ग्यारह हजार, तीन हजार, सत्ताईस सौ, दो हजार, इक्कीस सौ, चौबीस सौ, सोलह सौ, नेट प्रॉफिट सोलह आठ सौ साठ, चेक करिए। सोलह हज़ार आठ सौ साठ। तो देखिए नेट प्रॉफिट आपका सेम आना चाहिए। इसको बदल देते हैं, थोड़ा कलर चेंज कर देते हैं। कर लीजिएगा आप, विजुअल हो जाएगा। तो सर ऐड हो जाएगा एनपी माइनस बारह हज़ार माइनस चार हज़ार। One sixty two eight sixty. मैं ये डेप्रिसिएशन यहाँ से हटा रहा हूँ, ये तो मैं एज अ वर्किंग नोट कर रहा था। तिरतालीस हज़ार, ये आ गया टू थर्टी नाइन, मैं यहाँ लिख रहा हूँ two thirty nine two six zero. Sir यहाँ पे भी डिफरेंस आपका आएगा नहीं आएगा? नहीं आएगा, चेक करिए। यहाँ आ जाएगा two thirty nine two six zero. आप इसका टोटल करके चेक कर सकते हैं। मैंने आउटर में नहीं लिखा, लेकिन आप लिख सकते हैं। सर पेज नंबर प्रोग्राम में नहीं मिल रहा, पेज सेम क्वेश्चन है, बस थोड़ा सा एडजस्टमेंट अलग है। पेज नंबर पे मत जाइए, आप हेडिंग देखिए, उसके अकॉर्डिंग मिल जाएगा। वहां प्रीपेड इंश्योरेंस दे रखा है। चलिए नोटिंग करिए फटाफट से इस क्वेश्चन को।